दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से। क्या दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं बॉलीवुड के दो सबसे चहेते सुपरस्टारों के बारे में, जिनकी फिल्मों का दर्शक बड़ी बेसब्री से इंतजार करते हैं। एक है बॉलीवुड का दबंग तो दूसरा है बॉलीवुड का सिंघम। और अब यूं ही देख लीजिए कि साल 2019 में इनकी जितनी भी फिल्में रिलीज हुई वो बॉक्स ऑफिस पर बड़े अच्छे तरीके से सफल हुई। या आप कह लीजिए कि साल 2020 में इन अभिनेताओं की काफ़ी बड़ी बड़ी फिल्में आने वाली है जिनका दर्शक बड़ी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। सलमान और अजय की फिल्मों का क्लैश बॉक्स ऑफिस पर पहले भी हो चुका है, तो हम बात करने वाले हैं इन दोनों अभिनेताओं की साल उन्नीस सौ चौरानवे में आई दो बड़ी फिल्मों के बारे में। एक है दिलवाले और दूसरी है Chand Ka Tukda. तो इन दोनों फिल्मों के बारे में आपको बताएंगे, बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। सबसे पहले अगर आप अजय देवगन और सलमान खान को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ फिल्मों की ऐसी ही जानकारी के लिए चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। सबसे पहले आपको बताते हैं Chand Ka Tukda फिल्म के बारे में। ये फिल्म आई थी 19 अगस्त साल उन्नीस सौ चौरानवे को और इस फिल्म में सलमान खान, श्रीदेवी और अनुपम खेर अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म के डायरेक्टर थे सावन कुमार। बजट इस फिल्म का तकरीबन 3 करोड़ रुपए था और बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने सिर्फ 2 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 4 करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। चलिए दोस्तों अब आपको बताते हैं दिलवाले फिल्म के बारे में। दिलवाले फिल्म की जितनी तारीफें की जाए कम है। साल उन्नीस सौ चौरानवे की सबसे बेहतरीन फिल्मों में शामिल है दिलवाले। इस फिल्म के गाने, इस फिल्म की स्टोरी आज भी दर्शक जब देखते हैं तो ऐसा लगता है कि ये फिल्म बस आज ही रिलीज हुई है। 4 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे को रिलीज हुई थी ये फिल्म। अजय देवगन के साथ रवीना टंडन, सुनील शेट्टी अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म के डायरेक्टर थे हैरी बावेजा। मात्र 2 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर तकरीबन 7 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 12 करोड़ रुपए से भी ज्यादा कलेक्शन किया था। और ये एक एक्शन, ड्रामा, रोमांस से भरपूर फिल्म थी और फिल्म हुई थी बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट। दोनों में आपको फिल्म है कौन सी पसंद, कमेंट में जरूर बताइएगा।